Assalamalaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तो हम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इंपॉर्टेंट जो अपडेट आ रही है आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। तो अगर आप सऊदी अरब में रहते हैं, सऊदी अरब के हालात वाक़यात से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी और इम्पोर्टेंट होने वाली है। सबसे पहली खबर आप लोगों के साथ शेयर कर दें कि सऊदी अरब के ताइफ रीजन में एक बुजुर्ग जो कि सड़क पार कर रहा था और उसको सड़क पार कराने में एक सिक्योरिटी अधिकारी मदद करता है, जिसकी वीडियो क्लिप जो है वो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल है। और सोशल मीडिया यूजर्स का कहना यह है कि ये बंदा जो है वो एक हीरो है। जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर वीडियो क्लिप जो है वो भी देख सकते हैं और साथ में जो अपडेट है वो भी आप देख पा रहे होंगे कि एक सिक्योरिटी अधिकारी एक बुजुर्ग की सड़क पार करने में मदद करता है। और लोगों को ऐसा करना भी चाहिए, अगर कोई बुजुर्ग है या कोई भी है सड़क पार कर रहा है और नहीं पार कर पा रहा है तो उसकी मदद करनी चाहिए। तो आप इस बारे में क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस सिक्योरिटी अधिकारी के बारे में क्या कहते हैं इसके बारे में भी अपनी राय का इजहार जरूर करें। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरबिया में कुछ और कामों पर सऊदीज़ेशन करने का ऐलान मिनिस्ट्री की तरफ से कर दिया गया। इसके बारे में कल मैंने आपको जानकारी दी थी। तो यहाँ पर कुछ और इस बारे में अपडेट जो है वो जारी हुई। इसमें बताया गया है कि ये सऊदीज़ेशन जो है रमज़ान से स्टार्ट कर दिया जाएगा, यानी रमज़ान के महीने से ये सऊदीज़ेशन स्टार्ट हो जाएगा, जो कि कंसल्टेंसी जो प्रोफेशंस होंगे, जो सेक्टर होंगे, इस पर सऊदीज़ेशन जो है वो किया जाएगा। तो कौन कौन से काम पर सऊदीज़ेशन यहाँ पर किया जाएगा, तो यहाँ बताया गया है कि जो फाइनेंशियल एडवाइजरी स्पेशलिस्ट है, business consultancy specialist, security consultancy specialist, project management manager, project management engineer, project management specialist, यानी इन क्षेत्र के कामों पर सऊदीज़ेशन जो है वो रमज़ान के महीने से स्टार्ट कर दिया जाएगा। यानी इन कामों में जो गैर मुल्की काम कर रहे हैं अभी फ़िलहाल में, आने वाले दिनों में उनको जो है वो हटाया जाएगा और उनकी जगह पर सऊदी नागरिकों को रोजगार दिया जाएगा। तो एक बुरी खबर है अजनबियों के लिए और एक बुरी खबर है क्योंकि सऊदी अरबिया के अंदर लगातार सऊदीज़ेशन किया जा रहा है और जो मेन मेन काम है उन कामों से लगातार अजनबियों को हटाया जा रहा है और उनकी जगह पर सऊदी नागरिकों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार दिया जा रहा है। तो ये एक और बुरी खबर है कि अब इन छः कामों को भी गैर मुल्की जो है वो नहीं कर सकेंगे। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर एक वीडियो क्लिप जो है वो देख सकते हैं। इसमें बताया गया है कि पाकिस्तानी, बांग्लादेशी और भी अलग-अलग देश के लोगों को जो है वो भीख मांगते हुए गिरफ्तार किया गया है। जी दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरबिया के अंदर भीख मांगने पर पूरी तरीके से पाबंदी लगी हुई है, उसके बावजूद भी कुछ लोग देखा जाता है कि भीख मांगते हुए नज़र आते हैं और जो लोग भीख मांगते हुए नज़र आते हैं उनकी वीडियो कोई बना लेता है या फिर कोई उनकी शिकायत कर देता है तो पुलिस तुरंत ही आकर ऐसे लोगों को जो है वो गिरफ्तार कर लेती है। तो जैसे कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग भीख मांग रहे हैं और इन लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। इसके साथ ही दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के अंदर जो लोग चिकन मुर्गियां खाते हैं उनके लिए एक अपडेट आई हुई है। इसमें बताया गया है कि सऊदी अरब में पोल्ट्री फार्म की राष्ट्रीय कमेटी ने कहा है कि सऊदी अरबिया के अंदर मुर्गियां अगर ई एप्लीकेशन के ज़रिए से खरीदी जाती हैं तो आपको 20% जो है वो सस्ती में उपलब्ध कराई जा रही हैं। जी दोस्तों, अगर आप एप्लीकेशन के ज़रिए से मुर्गियां जो हैं वो ख़रीदते हैं तो आपको 20% जो है वो सस्ती में मुर्गियां मिल जाएंगी। तो ई एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के ज़रिए से आपको मुर्गी खरीदना है तो आप ख़रीद सकते हैं। आपको जो मुर्गी है वो 20% सस्ती में मिलेगी। तो ये एक अच्छी अपडेट है जो लोग चिकन या मुर्गियों के शौकीन उन लोगों के लिए। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट आज की तारीख में क्या एक्सचेंज रेट चल रहा है, रियाल रेट क्या चल रहा है, वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। इंडिया नेपाल का, तो इंडिया का अगर हम बात करें तो इंजाद दे रहा है इक्कीस पॉइंट चौंसठ, वेस्टर्न यूनियन दे रहा है इक्कीस पॉइंट इकतीस, एनसीबी क्विक दे रहा है इक्कीस पॉइंट पैंतीस, तहवील अर्राजी दे रहा है इक्कीस पॉइंट इकतालीस, मनीग्राम दे रहा है इक्कीस पॉइंट सत्ताईस, टेली मनी दे रहा है इक्कीस पॉइंट छाछठ और बिनी अल्लाह दे रहा है इक्कीस पॉइंट छाछठ, रियाद बैंक दे रहा है इक्कीस पॉइंट अड़तालीस, एस टी सी पे कैश दे रहा है इक्कीस पॉइंट अड़तालीस और यू आर पे दे रहा है इक्कीस पॉइंट उनचास। इसके साथ ही अगर हम बात करें नेपाल का कि नेपाल का आज की तारीख में क्या रेट चल रहा है, तो नेपाल का आज की तारीख में इंजाज जो है वो दे रहा है इकतीस पॉइंट पैंतालीस, फौरी दे रहा है चौंतीस पॉइंट उनसठ, तहवील अर्राजी दे रहा है चौंतीस पॉइंट सोलह, मनीग्राम दे रहा है चौंतीस पॉइंट सैंतालीस, वेस्टर्न यूनियन इंजाद दे रहा है चौंतीस पॉइंट छियालीस, और एस टी सी पे दे रहा है चौंतीस पॉइंट सैंतीस, यू आर पे दे रहा है चौंतीस पॉइंट छिहत्तर। दोस्तों ये थी आज की सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट, इंपॉर्टेंट जानकारी जो आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने का दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं स्टूडेंट टॉपिक के साथ। रखिए अपना ख्याल।